Also, even, either, too, as well, इन सब का उपयोग भी के सेंस में। जैसे मैंने आपको बता रखा है कि आपको सिर्फ रूल्स पे ध्यान देना, अगर आप नियमों को सीखते हैं तो आपको सेंटेंस बनाने में बहुत ज़्यादा आसानी होती है और आपको ज़्यादा डिफ़िकल्टी फेस नहीं करनी पड़ती, आप ज़्यादा मिस्टेक भी नहीं करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम इसके रूल्स को सीख लेते हैं। अल्सो, टू, एज वेल, इनका उपयोग जनरली पॉजिटिव सेंटेंस में किया जाता है और even का उपयोग पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों सेंटेंसेस में किया जाता है। लेकिन अगर हम either की बात करें तो either का उपयोग सिर्फ नेगेटिव सेंटेंसेस में किया जाता है। पॉजिटिव सेंटेंस वो होते हैं जो बिना नॉट के बनते हैं, जिनमें हम नॉट का उपयोग नहीं करते, और नेगेटिव सेंटेंस वो होते हैं जिनमें हम नॉट का उपयोग करते हैं। अल्सो को हम हमेशा हेल्पिंग वर्ब के बाद और मेन वर्ब के पहले रखते हैं और even को हम हमेशा सेंटेंस से पहले रखते हैं, at the beginning of sentence. Too, as well और either, इसे हम हमेशा सेंटेंस के लास्ट में रखते हैं, हमारा सेंटेंस कंप्लीट होने के बाद। even का प्रयोग भी के अर्थ के लिए प्रश्नवाचक वाक्यों में नहीं किया जा सकता। तो चलिए हम इसे सेंटेंस के माध्यम से समझ लेते हैं। मैं भी अच्छा हूँ, I am also good, I am good too, I am good as well, even I am good. जैसे मैंने आपको नियमों में बताया था कि जब हम अल्सो का उपयोग करते हैं तो हम उसे हेल्पिंग वर्ब के बाद और वर्ब के पहले रखते हैं, लेकिन जब हम टू का उपयोग करते हैं और एज वेल का उपयोग करते हैं तो हम उसे हमेशा सेंटेंस के लास्ट में रखते हैं और even को हम हमेशा सेंटेंस के स्टार्टिंग में रखते हैं। हमने either का उपयोग यहाँ पे नहीं किया है, क्यों? क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया था कि either का उपयोग हमेशा नेगेटिव सेंटेंसेस में किया जाता है। मैं भी अच्छा नहीं हूँ। अब हमने नेगेटिव सेंटेंसेस को बना के देखा है कि जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, even I am not good, I am not good either. So दोस्तों मुझे उम्मीद है कि काफ़ी हद तक आप लोगों को इस वीडियो से हेल्प मिली होगी, और अगर आप लोगों ने इस वीडियो से कुछ भी सीखा तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कमेंट में करके बताएं आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।